बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की वीडियो class 11th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है बच्चों, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 11th का आपका जो History का सब्जेक्ट है, यानी कि इतिहास का आपका जो सब्जेक्ट है बच्चों, इसके mid term के एग्ज़ाम के लिए, जो कि आने वाले कुछ ही दिनों में सितंबर अक्टूबर के मंथ में आपके जो mid term के एग्ज़ाम होने वाले हैं बच्चों 2024 और 25 के सेशन के लिए, ठीक है। तो इसी की तैयारी के लिए हम लोग अपना एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो sample paper है विद सॉल्यूशन के साथ में इसी को डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। तो ये वीडियो हमारे इसी पेपर की पार्ट नंबर 2 की वीडियो रहने वाली है, ठीक है बच्चों। अगर आप में से किसी भी बच्चे ने इस पेपर के पार्ट 1 की वीडियो नहीं देखी है तो हाईली रिकमेंडेड है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आधा पेपर हम इस वीडियो में समझ चुके हैं, ठीक है। तो लिंक आपको यहाँ पे मैं आई बटन में दे दूंगा, आप यहाँ से देख सकते हो, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे टॉप पे मिल जाएगा पार्ट 1 लिंक, वहाँ से भी जाके देखना, लेकिन देख जरूर लेना अगर देखा नहीं है तो, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। देखिए पहले पेपर के पैटर्न को देखेंगे। अगर आपने पार्ट 1 की वीडियो देखी होगी तो पैटर्न पता होगा आपको, 2 मिनट का वीडियो को स्किप कर दीजिए, अगर नहीं पता है तो सुनिए, ओके। देखिए पेपर आपका 3 घंटे का आने वाला है और ये आएगा 80 नंबर का। आपका चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, पेपर के पैटर्न को समझने के लिए आपको उसके सामान्य निर्देश जरूर पढ़ने चाहिए। जैसे History के पेपर में टोटल आपके 6 खंड आने वाले हैं। सबसे पहले खंड ए रहेगा, यानी कि खंड का, जिसमें 1 से 20 ये आपके वास्तुनिष्ठ यानी कि 1 नंबर के टोटल आपके 20 एमसीक्यू आएंगे, ठीक है। फिर खंड बी रहेगा आपका, यानी कि, अ, खंड खा हो गया, जिसमें एक ही क्वेश्चन होगा 21। ये स्रोत आधारित एमसीक्यू भी हो सकता है 3 नंबर का, या फिर वन सेंटेंस वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना एक एक नंबर के 3, वो भी हो सकते हैं। फिर खंड सी यानी कि खंड गा, जिसमें 22 से 25 यानी कि टोटल जो है 3 नंबर के आपके 4 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, सेक्शन सी में। फिर सेक्शन नंबर डी में आपके 8-8 नंबर के टोटल 3 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अच्छी बात, इन तीनों ही क्वेश्चन में आपको अथवा मिलेगा, तो ये बहुत बढ़िया बात है आपके लिए, ठीक है बच्चों। उसके बाद आपका, अ, ये आ जाता है सेक्शन नंबर ई, जिसमें 3 क्वेश्चन होंगे, 29, 30, 31, स्रोत आधारित 5-5 नंबर के 3 क्वेश्चन। और सबसे आखिरी आपका एफ आ जाता है, जिसमें एक ही क्वेश्चन होगा 32 मैप वाला। ओके बच्चों, तो अब ध्यान से सुनो, इससे पिछली जो पार्ट 1 की वीडियो थी इसमें खंड का खा गा ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, ठीक है। आज जो हमारी part-2 की वीडियो है इसमें हम समझेंगे अपना डी, ई और एफ। तो वीडियो अराउंड जो है वो आपकी 30 से लेके 35 मिनट तक की बनेगी। रिक्वेस्ट है आपसे कि एंड तक ज़रूर देखना, सारे क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से आपको समझाऊंगा, ठीक है। देखिए हिंदी में तो समझाऊंगा ही, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए भी आंसर यहाँ पे मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है ना। तो दोनों मीडियम के बच्चे जरूर देखें। Section A, section B, section number C, फिर सेक्शन डी यहाँ पे देख सकते हैं, ई, एफ, इस प्रकार से।
ओके बच्चों, चलिए थोड़ा सा आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। कल हमने सेक्शन ए के अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किए थे टोटल, ठीक है ना, बीस एमसीक्यू, और बहुत बढ़िया क्वेश्चन थे। बहुत से बच्चों ने जवाब भी दिया था, किसी ने बीस में से अठारह, सत्रह ऐसे मार्क्स पाए थे, ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे जान के कि सारे बच्चे पार्टिसिपेट भी किए हैं। एक दो क्वेश्चन मैंने पूछे थे तो वो भी आंसर किया आपने, बहुत अच्छा लगा जान के, ठीक है। चलो फिर हमने जो है यहाँ पे आ, ये हो गया, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे सेक्शन नंबर सी देखा था। एक सेकेंड भी कहाँ चला गया, वेट अ मिनट, ये रहा देखो, सौ से बेस्ट क्वेश्चन था ना हमारा, ये देखो तीन एमसीक्यू थे इसमें इस प्रकार से। फिर हमने सेक्शन नंबर सी देखा था, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन वाला, जिसमें तीन तीन नंबर के क्वेश्चन थे और बहुत बढ़िया क्वेश्चन थे ये, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा। ओके, चलिए आज के लिए इंट्रो इतना काफ़ी है। अब शुरुआत करते हैं बच्चों आज के इस पेपर के सबसे पहले सेक्शन की, section number D, long answer type question के, ठीक है। अब सेक्शन डी में देखो आठ नंबर के टोटल तीन क्वेश्चन होंगे, अथवा मिला दें तो छः हो जाते हैं, और ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान से देखिएगा, सारे के सारे क्वेश्चन को line to line, even word to word आपको मैं बहुत बढ़िया तरीके से समझाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए आठ नंबर का सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, देखिए क्या कहता है कि मंदिर जो हैं ये मेसोपोटामिया की संस्कृति के अभिन्न अंग थे, स्पष्ट कीजिए। यानी कि आज से तकरीबन सात हज़ार साल, दस हज़ार साल पहले जिस मेसोपोटामिया संस्कृति, जिस मेसोपोटामिया सभ्यता की आज हम बात करते हैं, इस सभ्यता में जो मंदिर हैं, जो टेम्पल्स हैं, ये एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते थे। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो, आज से तकरीबन आप ये कह लो कि सात या फिर दस हज़ार साल पहले की जब हम बात करते हैं मेसोपोटामिया सभ्यता की, तो उस समय ये जो मंदिर हुआ करते थे, ठीक है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते थे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ के जो देवी देवता थे, मंदिरों की जो विशेषताएं थी, वो कहीं ना कहीं इसको विश्व में और भी प्रसिद्ध बनाती हैं, ठीक है। तो क्या इम्पोर्टेंस है, क्या विशेषता है इन मंदिरों की, वो यहाँ पे मैं बतानी है। आ जाओ ध्यान से समझते हैं अच्छे तरीके से। चलिए सबसे पहले तो एक लाइन यही लिखेंगे कि मंदिर मेसोपोटामिया की संस्कृति के अभिन्न अंग थे। उसके बाद थोड़ी लाइन और, जिसे निम्नलिखित प्रकार से समझा जा सकता है। अब देखो, आज से लगभग सात हज़ार साल पहले, यानी कि पाँच हज़ार ईसा पूर्व, जो दक्षिणी मेसोपोटामिया है, यहाँ पे बस्तियों का विकास हुआ। अब जब बस्तियों का विकास हुआ तो बस्तियों में कुछ ऐसे प्राचीन शहर देखे गए जो मंदिर के चारों ओर विकसित हुए। यानी कि आज जिस टेम्पल को हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, इन टेम्पल्स के आसपास भी कुछ जो गांव थे, कुछ जो नगर थे, वो इनके आसपास बसने लगे।
ठीक है, सबसे पहले जब खुदाई यहाँ पे मेसोपोटामिया सभ्यता की की गई तो सबसे पहला जो ज्ञात मंदिर है वो एक छोटा सा देवालय था। अब ये देवालय क्या होता है बच्चों, जैसे आप कभी किसी मंदिर गए होंगे तो जहाँ पे सबसे मुख्य मूर्ति रखी होती है, जहाँ पे आरती होती है, मुख्य मूर्ति होती है, पूजा वगैरह होती है, सबसे मुख्य, उसी को देवालय बोलते हैं। तो खुदाई के दौरान हमें सबसे पहला ज्ञात जो मंदिर मिला वो एक छोटा सा देवालय था जो कि कच्ची ईंटों से बना था। एग्जाम्पल के लिए ये जो आप मंदिर देख रहे हैं, ठीक है ना, ये मेसोपोटामिया सभ्यता से ही लिया गया एक चित्र है जो कि देख सकते हैं कि कच्ची ईंटों से बना हुआ है। ठीक है, किससे बना है? कच्ची ईंटों से बना हुआ है। उसके बाद मंदिर जो थे ये विभिन्न प्रकार के जो देवी देवता थे इनके निवास स्थान थे, जैसे उर देवता जो कि चंद्र देवता के स्वरूप माने जाते हैं, इन्नाना जो कि प्रेम व युद्ध की देवी माने जाते हैं। कुछ प्रारंभिक साधारण मंदिर जो थी ये घर जैसे ही होते थे, क्योंकि मंदिर भी किसी देवता के घर होते थे। अर्थात आज जिन मंदिरों को हमने मेसोपोटामिया सभ्यता से खुदाई करके प्राप्त किया है, ठीक है, वे मंदिर बेसिकली किसी देवता का उनका घर माने जाते थे। ठीक है, क्या माने जाते थे? देवता का घर माने जाते थे। जैसे देखो यहाँ पे ये एक विशेषता लिखी गई है, थोड़ा धुंधला होगा लेकिन ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा कि लगभग 3000 ईसा पूर्व निर्मित एक मंदिर है जिसका खुला हुआ आंगन है और बाहरी भीतरी मुख जो है ये चित्र में दर्शाया गया। ये देख सकते हैं, ये खुला हुआ आंगन है, बाहरी और भीतरी जो मुख है ये यहाँ पे दर्शाए गए हैं। ठीक है, तो मतलब जो मंदिर है ना वो देवी देवताओं के घर ही माने जाते थे। एग्जाम्पल के लिए जैसे उर जो है ये चंद्र देवता थे, ठीक है, फिर जो इन्नाना है ये प्रेम व युद्ध की देवी मानी जाती हैं। तो ये हो गई मंदिर की विशेषताएं। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, यहाँ पर जो है मंदिरों में देवता ये पूजा का केंद्र बिंदु होते थे। जैसे उर उर जो देवता हैं ये पूजा का केंद्र बिंदु होते थे। लोग यहाँ पे देवी देवताओं की आराधना के लिए, ठीक है, भेंट स्वरूप अन्न, दही, मछली इत्यादि को लाते थे। ठीक है, आराध्य देव यानी कि उर्देव चंद्र, जिन्हें हम चंद्रदेव कहते हैं, ये सैद्धांतिक रूप से इन मेसोपोटामियाई जो लोग थे इनके खेतों के, इनके मत्स्य क्षेत्रों के और इनके पशुओं के स्वामी माने जाते थे। ठीक है, समय आने पर जब फसल पूरी तैयार हो जाती थी, फसल को काट लिया जाता था, तो फस, उत्पादित वस्तुएं बदलने की प्रक्रिया मंदिर में ही की जाती थी और जो बांटना होता था ना वो भी यहीं पे किया जाता था। फिर धीरे धीरे करके मंदिरों ने अपने क्रियाकलाप बढ़ा लिए। उस काल में ये मंदिर न केवल धार्मिक केंद्र बिंदु थे अपितु आर्थिक क्रियाओं से भी जुड़े थे। अब ध्यान से सुनना, अगर पेपर में 8 नंबर में ये क्वेश्चन आ जाए कि दक्षिणी मेसोपोटामिया या फिर मेसोपोटामिया सभ्यता में मंदिर न केवल धार्मिक केंद्र बिंदु थे अपितु आर्थिक क्रियाओं से भी जुड़े हुए थे, स्पष्ट कीजिए। तो जो आंसर अभी मैंने ये 10 पॉइंट बताए ये लिख दोगे। एक दो पॉइंट आप ये और ऐड कर देना कि इन मंदिरों के आसपास, ठीक है, इन मंदिरों के आसपास धीरे धीरे करके कुछ दुकानें बसने लगी, दुकानों के साथ साथ कुछ यहाँ पे धीरे धीरे करके मार्केट यानी कि बाजार विकसित हुए, बाजार विकसित होने की वजह से यहाँ पे लोगों की भीड़ भाड़ बढ़ने लगी, तो यहाँ पे आर्थिक क्रियाएं और तेज़ी से विकसित हो गई। ठीक है, तो ऐसे करके आंसर आपको लिख देना है। समझ गए बच्चों अच्छे तरीके से? तो ये था कि भाई मंदिर जो हैं ये मेसोपोटामिया संस्कृति के अभिन्न अंग हैं। ओके बच्चों, चलिए तो 26 का पहला तो हो गया। अब अथवा देखिए क्या कहा गया है, मेसोपोटामिया के उर नगर की विशेषताएं तथा घरों के बारे में फैले अंधविश्वास का वर्णन कीजिए। अर्थात मेसोपोटामिया सभ्यता में जो उर नगर पाया गया है आपको इसकी विशेषताएं बतानी है। साथ ही उर नगर में जो घर थे इनको लेके लोगों में ना कुछ अंधविश्वास, कुछ कुरीतियां फैली थी, वो अंधविश्वास क्या थी ये बताने हैं। तो आ जाइए ध्यान से समझते हैं। देखो मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगर उर नगर की हम बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, उर नगर की सबसे पहले खुदाई 1930 के दशक में सुव्यवस्थित तरीके से हुई। यानी कि जब हम बात करते हैं कि मेसोपोटामिया सभ्यता का ये जो उर नगर है इसकी जानकारी हमें कब से मिलनी शुरुआत हुई, तो 1930 के दशक से जब इसकी खुदाई शुरू हुई। अब जब खुदाई हुई तो धीरे धीरे करके हमें यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलनी शुरू हो गई। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन हमें ये मिली कि उर नगर जो है ना ये यहाँ पे नगर नियोजन पद्धति का अभाव था। यानी कि आजकल के टाइम पे जब हम अपना घर वगैरह बनाते हैं, ठीक है, तो पहले हम प्लानिंग करते हैं कि हमें जो है किस प्रकार से वाटर सिस्टम, अपना ड्रेनेज सिस्टम, इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम, जो गैस पाइपलाइन है, जो रूम्स हैं, जो मतलब हर एक चीज़ को ना पहले प्लान कर लेते हैं, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बना लेते हैं, फिर जाके वो बनता है, है ना। लेकिन उर नगर में ऐसा नहीं था। आप ये कैसे कह सकते हो सर? हम ऐसे कह सकते हैं, खुदाई के दौरान हमें ये देखने को मिला कि यहाँ पे बहुत ही पतली पतली और घुमावदार गलियाँ हैं। एग्जाम्पल देता हूँ आपको, देखो जब उर नगर की खुदाई हुई तो यहाँ पे ये देखा गया कि बहुत ही पतली पतली, ठीक है, और बहुत ही घुमावदार यहाँ पे गलियाँ पाई गई। जैसे देखो ये देखो ये एक गली है, है ना, कितनी पतली है और घुमावदार है। और जो घर आप देख रहे हो ना, ये सभी घर जो हैं कैसे हैं, किसी का आकार छोटा है, किसी का बड़ा है, ठीक है, किसी का चौकोर है, किसी का एकदम चपटा हुआ है। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि यहाँ पे जो घर थे इनका आकार एक जैसा नहीं था।
यानी कि घरों का जो भूखंड है वो एक जैसा नहीं था, इसीलिए अनाज के बोरे, ईंधन के गट्ठे बैलगाड़ियों की बजाय गधे पे लाद के घर पे ले जाए जाते थे। दूसरा, जल निकासी की व्यवस्था ना होना। कैसे? जल निकासी के लिए नालियां जो थी ये सड़कों के किनारे नहीं थी। जैसे आज के टाइम पे आप क्या देखते हैं कि हमारे घर के बाहर में जो सड़क है ना, वहाँ पे नालियाँ हैं, ठीक है, लेकिन ये नालियाँ जो थी और नगर में घरों के अंदर पाई जाती थी, ठीक है। दूसरा, घरों की छत का ढलान होना, जिससे वर्षा का पानी नालियों के माध्यम से हौज में लाया जाता था, जिससे बाहर गली में कीचड़ ना हो जाए। देखो ये चीज़ काफ़ी अच्छी थी कि घरों की जो छत थी ना, ये काफ़ी ढलान होती थी, जिससे कि जब वर्षा होता था, वर्षा होती थी तो पानी जो था वो नालियों के माध्यम से हौज में लाया जाता था, ठीक है। अब ये हौज क्या है भाई, तो देखो हौज जो है ये ज़मीन में एक ऐसा ढका हुआ गड्ढा होता है जिसमें पानी और मल बेसिकली इकट्ठा होता है, ठीक है। यानी कि आज के टाइम पे जैसे आप गटर बोलते हैं, कुछ इस टाइप में। तो वर्षा का पानी इस हौज में चला जाता था, जैसे गली में कीचड़ नहीं होता था। लेकिन वर्षा के पानी से कीचड़ तो नहीं होता था, लेकिन फिर भी यहाँ के जो लोग थे पता है क्या करते थे, आजकल के टाइम पे हमारे यहाँ पे क्या होता है कि एमसीडी से ना जो वो कूड़ा उठाने वाले जो गाड़ियाँ हैं वो आ जाती हैं, या फिर हमने कूड़े वाले को लगाया होता है तो वो कूड़ा ले जाता है, है ना। लेकिन उस टाइम पे तो ऐसी व्यवस्था थी नहीं। तो मेसोपोटामिया के लोग खास करके उर नगर के, ये कूड़ा करकट गली में ही डाल देते थे। अब भाई जिस जगह पे आप रह रहे हो वहाँ पे आप कूड़ा करकट डालते जाओगे सामने में ही, तो सिंपल सी बात है आने वाले पाँच दस साल में वो जो सड़क है वो और ऊंची उठ जाएगी, तो फिर आपको अपने घर की दहलीज ऊंची करनी पड़ेगी। आपने देखा भी होगा कई बार ऐसा, है ना, जिससे घर में गंदगी प्रवेश ना कर पाए। उसके बाद अब बारी आती है यहाँ पे अंधविश्वास वगैरह की। तो परिवार में गोपनीयता थी, अर्थात जो हमने घर यहाँ से पाए खुदाई के दौरान, तो हमने ये देखा कि यहाँ पे जो कमरे होते थे घरों में, इनमें खिड़कियाँ नहीं होती थी, ठीक है, और घरों में रोशनी दरवाजों से आती थी। खिड़कियाँ इसलिए नहीं होती थी क्योंकि ये अपनी प्राइवेसी, अपनी गोपनीयता को ज़्यादा महत्व देते थे, ठीक है। तो ये हो गया। अब सबसे लास्ट आता है कि घरों के बारे में शकुन अपशकुन संबंधी बातें या फिर घरों के बारे में फैले हुए अंधविश्वास। तो ध्यान से देखो, सबसे पहला अंधविश्वास तो ये था, लोगों का ये मानना था कि घर की दहलीज अगर ऊंची उठी हुई होगी तो वो धन लाएगी, यानी कि घर की दहलीज अगर ऊंची उठी हुई है सड़क से तो वो घर में धन लाएगी। दूसरी क्या थी कि यदि सामने का दरवाज़ा किसी दूसरे के घर की ओर ना खुले तो ये सौभाग्य प्रदान करता है, यानी कि जैसे आपका ये घर है तो आपके घर का ये जो दरवाज़ा है ये किसी और के घर के सामने नहीं खुलना चाहिए, ठीक है। खुलता है तो अशुभ है, नहीं खुलता है तो ये आपको बेसिकली सौभाग्य प्रदान करता है। तीसरा, अगर घर का लकड़ी का मुख्य दरवाज़ा बाहर की ओर खुले तो पत्नी अपने पति के लिए परेशानी का कारण बनेगी। यानी कि घर में मान लेते हैं पुराने टाइम पे तो लकड़ी के दरवाजे होते थे, अगर ये दरवाजे बाहर की तरफ खुले, ठीक है, तो ये जो है पत्नी, पति के लिए जो पत्नी होगी वो बनेगी उसके परेशानी का कारण। तो ऐसी कुछ कुछ अंधविश्वास वाली बातें यहाँ पे फैली हुई थी, ठीक है। तो आ गया समझ में बच्चों कि मेसोपोटामिया में और नगर की क्या क्या विशेषताएं हैं। ओके, चलिए अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देखें। Temples were an integral part of Mesopotamian culture, explain. हाँ जी भैया बिल्कुल हैं, कैसे हैं तो पढ़ लीजिए यहाँ से, देखिए सारे पॉइंट यहाँ पे इजीली लिखे हुए हैं। देखो हिंदी में आपको मैं समझाता चाहूँगा, और जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हिंदी में समझिए, इंग्लिश में सेंटेंस फॉर्मेशन चाहिए वो आपको मैं यहाँ पे मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन क्या था हमारा? Second question, describe the features of the city of Ur in Mesopotamia and superstitions spread about the houses. क्या अंधविश्वास थे, क्या विशेषताएं हैं उर नगर की? तो सबसे पहले विशेषताएं क्या हैं उसके बारे में यहाँ से पढ़िए, ठीक है। अब विशेषता में बेसिकली यहाँ की जो कंडीशन है वो बतानी थी, फिर प्राइवेसी ऑफ फैमिलीज आ जाएगा, उसके बाद में जो सुपरस्टिशंस फैले हुए थे उसके बारे में ये बातें, ठीक है बच्चों। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 27, और बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ना। देखो सबसे पहला, नाइट वर्ग के उदय की पृष्ठभूमि समझाइए तथा नाइट्स की विशेषताएं लिखिए। अर्थात सबसे पहले आपको ये बताना है कि आखिर ये जो नाइट वर्ग है इसका उदय ही क्यों हुआ, फिर चलिए उदय हो गया तो इसकी क्या विशेषताएं थी। तो सिंपल सी बात ध्यान से सुनो, हुआ ये था कि यूरोप में ना टोटल पहले तीन जो थे ये वर्ग रहते थे, ठीक है, अभिजात वर्ग, पादरी वर्ग और एक कृषक वर्ग। लेकिन जो अभिजात वर्ग है ये अपने एरिया की सुरक्षा अच्छी तरीके से नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। तो इन्होंने ये सोचा कि अगर हमारे पास में तेज घुड़सवार और एक ऐसी सेना हो जो कि हमें अन्य हमारे आसपास के जो इलाके हैं इनसे होने वाले आक्रमण से बचा सके, तब जाके इस नाइट वर्ग का उदय हुआ, क्योंकि युद्ध होते रहते थे तो उससे बचने के लिए, है ना। तो बस उसी प्रकार से लिख देंगे। चलो देखो, लगभग 9वीं शताब्दी में प्रायः युद्ध होते रहते थे, जिससे एक ऐसे नए वर्ग की आवश्यकता हुई जो बहुत ही कुशल घुड़सवार सैनिक हों, जो लॉर्ड के लिए युद्ध लड़ें। इसलिए इस नए वर्ग को बढ़ावा मिला, ठीक है। कौन से नए वर्ग को? नाइट वर्ग को। अब नाइट्स की क्या क्या विशेषताएं हैं, तो नाइट्स की विशेषताओं में ध्यान से देखो। सबसे पहले नाइट्स लॉर्ड से उसी प्रकार से संबंधित थे जैस जिस प्रकार लॉर्ड राजा से संबंधित था। कैसे?
लॉर्ड ने क्या किया था, ये जो नाइट थे, इनके सैनिक जो थे, इनको भूमि का एक भाग दिया था और उसकी रक्षा करने का वचन दिया था। ठीक है, लॉर्ड द्वारा नाइट को भूमि का जो भाग दिया गया उसे क्या कहते हैं, फीफ कहते हैं। तो याद रखना एमसीक्यू में ये आ सकता है कि फीफ क्या है, लॉर्ड के द्वारा नाइट को दिया जाने वाला भूमि का टुकड़ा। ओके, फीफ को उत्तराधिकारी के रूप में पाया जाता था, पाया जा सकता था, यानी कि जो नाइट है इसे ये जो फीफ मिला है भूमि का टुकड़ा, ये अपने बेटे को दे सकता था उत्तराधिकारी के रूप में। ठीक है, अब ये जो फीफ है यानी कि भूमि का टुकड़ा, ये लगभग सौ, मतलब एक हज़ार या दो हज़ार एकड़ या उससे अधिक में फैला हुआ होता था, जिसमें नाइट और उसका पूरा का पूरा परिवार काम करता था। ठीक है, इसके लिए एक पंचक्की, मदिरा संपीड़क, इसके अलावा उसके नाइट के परिवार के लिए घर, चर्च, उस पर निर्भर व्यक्तियों को रहने की व्यवस्था वगैरह सब होती थी। तो फीफ कोई छोटी मोटी जगह नहीं थी, कोई छोटा मोटा भूमि का टुकड़ा नहीं था, बहुत बड़ा था। कितना, एक हज़ार से दो हज़ार एकड़ तक का, जिसमें नाइट भी रहता था, उसका पूरा परिवार रहता था, उस पर निर्भर व्यक्ति रहते थे। ठीक है, पंचक्की, मदिरा संपीड़क, ये सब कुछ होता था। ठीक है, अब इतना सब कुछ जब लॉर्ड ने नाइट को दिया तो नाइट की भी कुछ जिम्मेदारी बनती है ना लॉर्ड के लिए। क्या बनती है, तो इन सभी के बदले में नाइट जो है वो लॉर्ड को एक निश्चित रकम देता था, टैक्स कह सकते हो, ठीक है, टैक्स तो नहीं होगा लेकिन एक निश्चित रकम देता था, और युद्ध में लॉर्ड की तरफ से लड़ने का वचन देता था। ठीक है, नाइट्स जो थे ये अपनी सैन्य योग्यताओं को बनाए रखने के लिए प्रतिदिन अपना समय बाड़ बनाने में, घेराबंदी करने में, जैसे आपने मूवीज़ देखी है ना, उसमें जो आ, आ, सेनापति होते हैं वो हमेशा अपने सैनिकों के साथ में प्रैक्टिस करते रहते हैं। ठीक है, कभी गोला बारूद से, कभी तलवार से, कभी बंदूकों से, तो वैसा ये भी करते थे। ठीक है, पुतलों से रण कौशल एवं अपने बचाव का अभ्यास करने में अपना समय निकालते थे, जिससे कि ये और अपने आप को प्रशिक्षित कर सकें, कभी युद्ध हो तो उसमें जीत भी सकें, है ना। एक चीज़ और थी कि ये जो नाइट थे ना, ये अन्य लॉर्ड को यानी कि किसी और लॉर्ड को भी सेवा प्रदान कर सकते थे, लेकिन इसकी सर्वप्रथम निष्ठा अपने लॉर्ड के लिए होती थी। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि ये का नाम का नाइट है, ठीक है, इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि वो अपने ए नाम का, मतलब जिस पे ये निर्भर है, इस लॉर्ड को अपनी जो आ, क्या बोलते हैं सेवा है वो प्रदान करे। ठीक है, लेकिन इस नाइट से अगर कोई और सेवा मांगता है बी से लेके जेड तक के लॉर्ड, तो ये दे सकता है, लेकिन सबसे पहले अपने लॉर्ड को ये सेवा प्रदान करेगा। अगर समय है, खतरा नहीं है, तो किसी और लॉर्ड के पास में भी ये काम कर सकता है, है ना। ये चीज़ थी।
तो समझ गए ना बच्चों कि नाइट का उदय किस प्रकार से हुआ और नाइट की विशेषताएं क्या क्या हैं, ये सारी चीज़ें। ओके, आई होप समझ गए होंगे। चलिए अब इसी का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। सेकंड क्वेश्चन है, चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप को, यूरोप का जो आर्थिक विस्तार है ये धीमा पड़ने लगा, समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अरे सर जी, ये समालोचनात्मक का होता है। देखो बच्चे जो है ना इसी वजह से कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ नहीं करना है, सिर्फ क्या पूछा गया है, चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप का आर्थिक विस्तार धीमा पड़ने लगा था, बस क्यों पड़ने लगा यही आपको बताना है। ये समालोचनात्मक परीक्षण वगैरह इससे डरने की जरूरत है नहीं आपको बेसिकली, ठीक है। बस बताना क्या है कि क्यों पड़ गया था। तो आ जाइए शुरू करते हैं। चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप का आर्थिक विस्तार धीमा पड़ने के कई कारण थे। सबसे पहला, तेरहवीं शताब्दी के अंत तक उत्तरी यूरोप में तेज ग्रीष्म ऋतु का स्थान ठंडी ग्रीष्म ऋतु ने ले लिया। अर्थात जब चौदहवीं शताब्दी स्टार्टिंग होने ही वाली थी, यानी कि तेरहवीं शताब्दी का जब अंत होने वाला था, समय लास्ट आ गया था, तो इस समय नॉर्थ यूरोप में वो मौसम जो तेज ग्रीष्म ऋतु का था अब वो ठंडी ग्रीष्म ऋतु ने ले लिया। तो इससे क्या हुआ, इससे हुआ ये कि पैदावार के जो मौसम थे ये छोटे हो गए। अब फसल पैदा करने के लिए जो मौसम थे ये छोटे हो गए, साथ ही तूफान बहुत आने लगे, क्योंकि ठंडे ग्रीष्म ऋतु है तो तूफान आने लगे, सागरीय बाढ़ आने लगी, जिससे कि खेत, फसल, प्रतिष्ठान ये सब नष्ट होने लगे। अब जब फसल नष्ट हो गई, खेत नष्ट हो गए, फार्म नष्ट हो गए, तो सरकार को कर कहाँ से मिलेगा, है ना। अब सरकार को टैक्स नहीं मिलेगा तो सरकार के पास में कमी हो जाएगी पैसे की, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि जो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट तो थी नहीं उस टाइम पे, राजा कह सकते हो, है ना। तो राजा को उस टाइम पे जो है अच्छे से पैसा मिल नहीं पाया, है ना, तो आमदनी कमी हो गई। पहले की गहन जुताई के तीन क्षेत्रीय फसल चक्र से भूमि की उपजाऊपन क्षमता खत्म हो गई। अर्थात हमने देखा बच्चों कि ग्यारहवीं शताब्दी में ना क्या हुआ कि कृषि में बढ़ावा देने के लिए दो फसलों से बढ़ के हमने तीन फसलों को उगाना शुरू कर दिया, ठीक है। अब यही तीन फसली चक्करण जो है, तीन फसलों का चक्कर जो है, आगे चल के चौदहवीं शताब्दी में भूमि की उपजाऊपन क्षमता के लिए खतरा बन गया, ठीक है, क्योंकि तीन फसलें होती हैं हर चार महीने में, तो भूमि जो है वो वापस से अपनी उर्वर क्षमता प्राप्त कर सके इसके लिए ज़मीन कभी खाली नहीं मिलती, हमेशा फसल ही लगी रहती है उस पर। तो इससे क्या हुआ कि फसल की उपजाऊपन क्षमता खत्म होती चली गई, है ना। उसके बाद चरागाहों की कमी से पशुओं की संख्या कम होने लगी, यानी कि जब तूफान आ रहे हैं, सागरीय बाढ़ आ रही हैं, तो इससे क्या होगा, जो बड़े बड़े चरागाह भूमि थे इसमें कमी आने लगी, जिससे कि पशु जो थे इनके लिए चरागाहों की कमी हो गई। अब चरागाहों की कमी होगी तो पशुओं की मृत्यु तो कंप्लीट है।
ठीक है, अब इस टाइम पे एक तो संसाधन नहीं है, पैसा नहीं है, खाने के लिए नहीं है, इन सभी में जनसंख्या वृद्धि तेजी से बढ़ गई। ठीक है, देखो कितनी विडंबना है, पैसा भी नहीं है, संसाधन भी नहीं है, ठीक है, खाने तक को नहीं है, लेकिन जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है। वो तो शुक्र है कि 1315 और 17 में यूरोप में भयंकर अकाल पड़ा और 1300 ईस्वी में, 1320 ईस्वी में अनेक पशुओं की मौतें हो गई, जिससे कि जनसंख्या थोड़ी कम हुई। हालांकि है तो गलत, लेकिन कम हुई। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि यूरोप में भयंकर अकाल कब पड़ा, 1315 से 17। अब अकाल पड़ गया, पशुओं की, इंसानों की मौतें होने लगी। इसी दौरान ये देखा गया कि ऑस्ट्रिया व सर्बिया में जो चांदी की खानें थीं, इसमें उत्पादन में कमी आने लगी। अब यूरोप के लिए ट्रेड यानी कि व्यापार का सबसे अहम जो मार्ग है, सबसे अहम जो जगह थी, वो ऑस्ट्रिया और सर्बिया थी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो चांदी की खान थी, इनसे उत्पादन होने वाले माल से इनको बहुत ज़्यादा पैसा मिलता था और ये विश्व में चांदी की इन चीज़ों को बेचते थे। ठीक है, तो इससे हुआ ये कि धातु मुद्रा के व्यापार में कमी हो गई और जो मुद्रा वगैरह थी वो भी कमाने लगी। अब इन सभी से बचने के लिए यूरोप की जो गवर्नमेंट यानी कि जो राजा थे, उन्होंने क्या किया कि ट्रेड करना शुरू कर दिया अदर कंट्रीज से। तो वेस्टर्न कंट्रीज और कुछ के साथ में जब इन्होंने व्यापार करना शुरू किया तो जलपोत यानी कि जो वाटर शिप्स हैं, इनके माध्यम से चूहे आ गए। अब आपको आपने उसके बारे में तो सुना ही है, प्लेग जैसी महामारी है ना। तो ये चूहे आए, तो ये चूहे अपने साथ एक बहुत बड़ा संक्रमण, बहुत बड़ी महामारी लेके आए, जिसे ब्यूबोनिक प्लेग जैसी महामारी कहा गया। अब इससे लाखों लोग ग्रसित हुए। इससे पता है कैसे ग्रसित होते थे? पहले दिन 1 लाख, तो दूसरे दिन सीधे 3 लाख, अगले दिन सीधे 8 लाख, है ना। वैसे जन आ, सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार तकरीबन 3 से 4 लाख संक्रमित हुए, ऐसा बताया गया है। ठीक है, इस प्लेग की महामारी से। अब देखो ध्यान से समझना इस चीज़ को। अब जनसंख्या कम हो गई, ठीक है, काम हो गया ज़्यादा है, तो मजदूरों की संख्या कम हो गई, जिससे कि लोग जिस काम के लिए पहले 100 रुपये लेते थे, अब लोग उसी काम के लिए जो बाकी बचे मजदूर हैं वो उसके लिए 250 रुपये लेने लगे। यानी कि मजदूरी की दर 250 प्रतिशत तक बढ़ चुकी थी। ठीक है, तो कुल मिला के इस प्रकार से यूरोप में 14वीं शताब्दी में इसका जो विकास है वो धीमे पड़ गया। एक और पॉइंट है, नई शासन व्यवस्था पुरानी व्यवस्था से भिन्न थी। अर्थात पहले जो है वो शासक सबसे ऊपर होता था, लेकिन अब जो है यहाँ पर दरबारी समाज और आश्रयदाता अनुयायी तंत्र का केंद्र बिंदु बन चुका था। ठीक है, तो ये चीज़ें थी।
तो आ गया समझ में बच्चों कि चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप का आर्थिक विस्तार धीमा क्यों पड़ा, क्योंकि पैदावार के मौसम छोटे हो गए, ठीक है, ग्रीष्म ऋतु का स्थान ठंडी ऋतु ने ले लिया, अब भूमि में उपजाऊपन क्षमता नहीं बची, चरागाहों की कमी से पशुओं की मौतें होने लगी, जनसंख्या वृद्धि से संसाधन कम पड़ गए, भयंकर अकाल पड़ गया, पशुओं की मौतें होने लगी, ठीक है, धातु मुद्रा के व्यापार में कमी आने लगी, ब्यूबोनिक प्लेग नामक महामारी आई, मजदूरों की संख्या से कमी में जो अन्य मजदूर थे वो ज़्यादा चार्ज करने लगे पैसे काम के लिए, है ना। और एक ये पॉइंट। ओके बच्चों, चलिए अब इसको इंग्लिश में देखते हैं। Explain the background of the rise of knight class and write the characteristics of knights. तो नाइट्स के उदय होने के क्या रीज़न है और फीचर्स क्या हैं नाइट्स की, इनकी विशेषताएं क्या हैं, तो विशेषताओं के बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हो इजीली, ठीक है। चलिए अब इसी का सेकंड क्वेश्चन क्या था बच्चों, economic expansion slow down in Europe in the early fourteen century, किस रीजन से, तो due to the following reasons. क्या रीजंस हैं, तो ये रहे आपके रीजंस, इजीली आप यहाँ से पढ़ सकते हो। ओके चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की। देखिए यहाँ पे जो है मैंने एक अथवा वाला जो क्वेश्चन है आपका वो नहीं लिया है क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 28 का क्वेश्चन क्या कहता है, चंगेज़ खान कौन था, चंगेज़ खान और मंगोलों का विश्व इतिहास में क्या स्थान है, मूल्यांकन कीजिए। अर्थात सबसे पहले बताओ चंगेज़ खान है कौन, इसके परिवार के बारे में बताओ। फिर चंगेज़ खान और मंगोल ये दोनों ही वर्ल्ड हिस्ट्री में इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, वर्ल्ड हिस्ट्री में इनका क्या स्थान है चंगेज़ खान और मंगोलों का। तो चंगेज़ खान का परिचय जानते हैं सबसे पहले। ओके देखो आपको एक मैं ना एक पेड़ जैसे एक पैराग्राफ दिखाता हूँ। देखो जब भी हम बात करें बच्चों मंगोल वंश की, तो याद रखना मंगोल वंश को सबसे ताकतवर जो बनाया है वो बनाया है चंगेज़ खान ने। किसने? चंगेज़ खान ने, ठीक है। तो एक एक करके चंगेज़ खान के बारे में सब कुछ समझते हैं। चंगेज़ खान का जन्म लगभग ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में वर्तमान का जो मंगोलिया है इसमें ओनो नदी के निकट हुआ था। चंगेज़ खान का प्रारंभिक नाम था तेमुजिन, ठीक है। चंगेज़ खान के पिता का नाम येसुजई था, जो कि कियात कबीले के मुखिया थे। उसके बचपन में ही उसके जो पिता थे इनकी हत्या कर दी गई, ठीक है। इनकी माता ने इनका लालन पोषण किया था। लगभग 1206 ईस्वी में चंगेज़ खान ने शक्तिशाली जमुका और नेमन लोगों को निर्णायक रूप से पराजित करने के बाद तेमुजिन स्टेपी क्षेत्र की राजनीति में सबसे प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में ये उभरा।
उसने चंगेज़ खान को समुद्री खान, सार्वभौमिक शासक की उपाधि धारण की और मंगोलों का महान राष्ट्रनायक घोषित किया गया। देखो देखो देखो, मुझे लगता है कि थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गया आपके दिमाग में, है ना। चलो इसको दूर करते हैं। सबसे पहले चंगेज़ खान का जन्म कब हुआ? लगभग ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में, ठीक है। कहाँ पे? वर्तमान के मंगोलिया में हुआ था, ठीक है। चंगेज़ खान का प्रारंभिक नाम था बच्चों तेमुजिन। इनके पिता का नाम था युसिजी, जो कि कियात कबीले के मुखिया थे और बचपन में ही इनके पिता की हत्या कर दी गई, ठीक है। चंगेज़ खान लगभग 1206 ईस्वी में इन्होंने शक्तिशाली जम्मू का और जो नेमन लोग थे इनको पराजित किया, क्योंकि ये स्टेपी क्षेत्र में उत्पात मचा रहे थे और मंगोलों को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे थे, ठीक है। तो इनको जब पराजित कर दिया उसके बाद तेमुजिन जो था ये स्टेपी क्षेत्र की राजनीति में एक प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उभरा। अब ताकतवर व्यक्ति के रूप में उभरा तो यहाँ के जो बाकी के राजा थे, बाकी के जो शक्तिशाली लोग थे, इन्होंने चंगेज़ खान को समुद्री खान, सार्वभौमिक शासक, इसकी उपाधि दे दी और मंगोलों का महान नायक घोषित कर दिया, क्योंकि मंगोलों को बचाया भी और अन्य मंगोल जो थे उनको इसने एकत्रित भी किया था, ठीक है। तो चंगेज़ खान की ये पता चल गई आपको। अब बारी ये आती है बच्चों कि चंगेज़ खान और मंगोलों का विश्व इतिहास में स्थान क्या क्या है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला, मंगोलों के लिए चंगेज़ खान जो है ये एक राष्ट्र नायक, एक महान नायक शासक था। अर्थात मंगोल जो है ना ये चंगेज़ खान को एक बहुत बड़ा महान शासक मानते हैं। ऐसा क्यों मानते हैं? क्योंकि चंगेज़ खान ने मंगोलों को एकत्र किया, संगठित किया। जो बिगड़े हुए थे, इधर उधर फैले हुए थे, टूटे हुए थे, उनको एक साथ संगठित एकत्र किया, ठीक है। लंबे समय से चली आ रही जो कबीलाई लड़ाई थी मंगोलों की, आपसी कबीलाई लड़ाई, उनको समाप्त किया। चीनियों ने अन्य मंगोलियाई जो इलाके थे उन पे कब्जा कर रखा था, आक्रमण वगैरह करते रहते थे, तो उनके शोषण से मुक्ति दिलवाई चंगेज मंगोलों को चंगेज खान ने, ठीक है। एक तरीके से चंगेज खान ने मंगोलों को समृद्ध बनाया, संगठित बनाया, शोषण से मुक्त करवाया और एक बहुत बड़ा पार महाद्वीपीय साम्राज्य तैयार कर दिया। चंगेज खान ने व्यापार के नए नए रास्ते, बाजार को पुनर्स्थापित किया, जिससे वेनिस और मार्को पोलो जैसे दूर दूर के यात्री चंगेज खान के इलाके में आने के लिए बेसिकली बहुत ही ज़्यादा आकृष्ट हुए। चंगेज़ खान का शासन बहुजातीय, बहुभाषीय, बहुधार्मिक था। अर्थात चंगेज़ खान ने ये देखा कि अगर हम एक ही जाति, एक ही भाषा, एक ही धर्म के लोग अपने शासन में रखेंगे तो अन्य धर्म के जो लोग हैं वो बेसिकली नाराज़ हो जाएंगे। तो इसीलिए चंगेज़ खान ने विभिन्न जातियों के कई प्रकार की भाषा बोलने वाले और कई प्रकार के धर्म के लोगों को अपने शासन में जगह दी, जिससे सभी को एक साथ मिलकर ये शासन कर सके। ठीक है, वर्तमान में मंगोलिया एक स्वतंत्र राष्ट्र है। चंगेज़ खान का एक महान राष्ट्रनायक के रूप में तथा आराध्य व्यक्ति के रूप में अभी भी वहाँ पे इसे माना जाता है। ठीक है, तो ये है इसकी सिचुएशन वर्ल्ड history में चंगेज़ खान और मंगोलों की। तो I hope समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम इसको इंग्लिश मीडियम में देख लेते हैं कि who was Genghis Khan, what is the place of Genghis Khan and Mongols in world history. तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन चंगेज़ खान का क्या है, इंट्रोडक्शन यहाँ से पढ़ लीजिए। एंड then उसके बाद में ये जो पॉइंट है कि क्या था वर्ल्ड history में इसका योगदान, ये पढ़िए। ओके, इस प्रकार से हमने अपना सेक्शन डी जिसमें आठ नंबर के हमारे क्वेश्चंस थे ये कंप्लीट कर लिए। अब शुरू करते हैं सेक्शन नंबर ई को, जिसमें पूछे गए हैं सोर्स बेस्ड क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन 29 देखिए क्या कहता है कि निम्नलिखित स्रोत को ध्यान से पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए। आइए देखते हैं ये बेसिकली किसके बारे में है बच्चों, वारका शीर्ष यानी कि मेसोपोटामिया सभ्यता से है। ओके, ये यहाँ पे आप देखेंगे तो 3000 ईसा पूर्व उरुक नगर में स्त्री का ये जो सिर है तराशा गया, ठीक है, जो कि एक सफ़ेद संगमरमर को तराश कर बनाया गया था। इसकी आंखों और भौहों में क्रमशः नीले लाजवर्त तथा सफ़ेद सीपी और काले डामर की जड़ाई की गई होगी। सिर के ऊपर एक खांचा बना हुआ है, ये देख रहे हैं ना, ये सिर के ऊपर एक खांचा बना हुआ है जो शायद गहना पहनने के लिए बनाया गया था। यह मूर्ति कला का एक विश्व प्रसिद्ध नमूना है। इसके मुख, ठोड़ी और गालों की सुकोमल सुंदर बनावट के लिए इसकी प्रशंसा की जाती है। यह एक ऐसे कठोर पत्थर में तराशा गया है जिसे काफ़ी अधिक दूरी से लाना पड़ा होगा। पत्थर लाने से लेकर इस मूर्ति के निर्माण में और किन विशेषज्ञों का योगदान रहा गया होगा, इसकी सूची बनाइए। कुछ ऐसे दिए हुए हैं, ठीक है। अब समझिए इसके क्वेश्चन क्या क्या हैं वारका के बारे में। सबसे पहला, नगर में स्त्री का यह सिर सफ़ेद संगमरमर संगमरमर को तराश कर कब बनाया गया? तो पहली लाइन में ही आंसर है तीन हजार ईसा पूर्व। तो कब? तीन हजार ईसा पूर्व। दूसरा, उपरोक्त चित्र की दो विशेषताएं लिखिए। तो दो विशेषताएं, सबसे पहली तो एक तो यही हमने लिख दी, उसके बाद इसकी आंखों और भौहों में क्रमशः नीले लाजवर्त और सफ़ेद सीपी और काले डामर की जड़ाई की गई होगी, और सिर के ऊपर एक खांचा बना हुआ है जो शायद गहना पहनने के उपयोग में लाया गया होगा। मूर्तिकला का विश्व प्रसिद्ध नमूना है, एक दो पॉइंट ये। तीसरा, मेसोपोटामिया के शहरी क्रियाकलाप गांव से जुड़े रहते थे, स्पष्ट कीजिए। भाई ये जो क्वेश्चन है ना, ये मैंने अलग से दो नंबर का क्वेश्चन लिया है ताकि अच्छे समझा सकूं कि मेसोपोटामिया के जो शहरी क्रियाकलाप से ये गांव से जुड़े थे, अर्थात मेसोपोटामिया के शहरों में जो कार्य होते थे ये कार्य कहीं ना कहीं गांव से जुड़े होते थे। कैसे? नगरों के जो लोग थे ये आत्मनिर्भर नहीं होते थे। ये नगर के लोग गांव के अन्य लोगों के द्वारा जो उत्पादित वस्तुएं हैं या फिर उनके द्वारा दी जाने वाली जो सेवाएं हैं उन पर आश्रित होते थे, ठीक है, और इनमें आपस में लेन देन होता रहता था। तो इससे ये बात स्पष्ट हो जाती है कि शहरी क्रियाकलाप गांव से जुड़े हुए होते थे, क्योंकि ये पूरी तरीके से गांव पे निर्भर होते थे, उनकी सेवाओं पे, उनकी वस्तुओं पे, ठीक है। तो ये हमारा उनतीसवां क्वेश्चन हो गया। इस प्रकार से वारका शीर्ष का हमारा ये स्रोत था। इंग्लिश में देखेंगे तो द वारका हेड इसके बारे में दिया गया है, ये आपका क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। अब इसके क्वेश्चंस क्या हैं, तीन के तीनों यहाँ से देख लीजिए, सारे के सारे आंसर लिखे हुए हैं इजीली। 29.1, 2 एंड उसके बाद में ये रहा आपका 3 वाला, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं बच्चों, ये रहा देखो तीसरा क्वेश्चन, दासों के प्रति व्यवहार। तो इसमें क्या कहा गया है, कुछ ही समय बाद शहर के शासक ल्यूसियस पेडेनियस सेकंडस का उसके एक दास ने कत्ल कर दिया। कत्ल के पश्चात पुराने रिवाज के अनुसार यह आवश्यक था कि एक ही छत के नीचे रहने वाले प्रत्येक दास को फांसी दे दी जाए, परंतु बहुत से निर्दोष लोगों को बचाने के लिए भीड़ एकत्र हो गई और दंगे शुरू हो गए। सेनेट ने सेनेट भवन को घेर लिया गया। हालांकि सेनेट भवन में अत्यधिक कठोरता का विरोध किया जा रहा था, परंतु अधिकांश सदस्यों ने परिवर्तन किए जाने का विरोध किया। जो सेनेटर फांसी देने के पक्ष में थे उनकी बात मानी गई, परंतु पत्थर और जलती हुई मशालों के लिए जो भारी भीड़ खड़ी हुई थी वहां पे, उसने इस आदेश को रोका। नीरो ने अभिलेख द्वारा इन लोगों को फटकार लगाई। उन सारे मार्गों पर सेना लगा दी गई जहां सैनिकों के साथ में दोषियों को फांसी चढ़ाने के लिए ले जाया जा रहा था, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं? सबसे पहला, दास प्रजनन से आप क्या समझते हैं? जैसा कि अभी हमने यहाँ पे दासों के बारे में पढ़ा ही है, ठीक है, दासों के साथ कैसा व्यवहार होता था। तो क्वेश्चन है कि दास प्रजनन से आप क्या समझते हैं? दास प्रजनन गुलामों की संख्या बढ़ाने की एक ऐसी प्रथा जिसके अंतर्गत दासियों और उनके साथ मर्दों को अधिक से अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था तथा उनके बच्चे भी आगे चलकर दास बनते थे। सिंपल सी बात है, एक दासी है, ठीक है, और एक दास है। तो यहाँ पे हुआ ये था कि जो यहाँ का शासक था वो ये कहता था कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रजनन के द्वारा जितने बच्चे आप पैदा कर सकते हो वो कीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम पे यही बच्चे इन दासों की जगह लेने वाले हैं।
ठीक है, अब इसी वजह से महिलाओं की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब रहती थी। तो अगला क्वेश्चन इसी के बारे में है, रोमन साम्राज्य में श्रमिकों की स्थिति के बारे में कोई दो बिंदु लिखिए। तो रोमन साम्राज्य में श्रमिकों की स्थिति, सबसे पहला, रोमन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था में अधिकांश श्रम जो था, अधिकांश काम जो था, मेहनत वाला काम, यह दासों के द्वारा किया जाता था। दासों को पूंजी निवेश की दृष्टि से देखा जाता था एवं हिसाब किताब पर ही आधारित थे। गुलामों का इस्तेमाल कहाँ होता था? फसल की कटाई के लिए, ठीक है, ऐसी जगह जहाँ पर अन्य जो व्यक्ति जाएंगे तो वो अस्वस्थ हो जाएंगे, मलेरिया, हैजे जैसी बीमारी लग जाएंगी, तो उन जगह पर ऐसे दास, ऐसे गुलामों का इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है, तो ये हो गई रोमन साम्राज्य में स्थिति कैसी थी श्रमिकों की। तीसरी, कोलुमेला के द्वारा बताए गए श्रमिक नियंत्रण के तरीके का वर्णन कीजिए। यानी कि कोलुमेला ने बताया कि जो श्रमिक हैं इन पे नियंत्रण कैसे रखना चाहिए। मुक्त हो, मुक्त तथा दास दोनों प्रकार के जो श्रमिक हैं इनके लिए निरीक्षण सबसे महत्वपूर्ण पहलू था। तो कोलुमेला ने बताया कि हमें इन दासों पर, इन मुक्त श्रमिकों पर दस-दस श्रमिकों का एक समूह बना देना चाहिए। ठीक है, अब जब एक दस-दस व्यक्तियों का समूह बन जाएगा तो उसमें यह बताना बहुत आसान हो जाएगा कि इस समूह के अंदर इन दस लोगों में से कौन व्यक्ति काम कर रहा है और कौन सा जो दास है वो काम चोरी कर रहा है। तो ये कोलुमेला का विचार था कि जितने भी दास हैं, मान लेते हैं कि सौ दास हैं, तो इन सौ दासों को दस ग्रुप में डिवाइड कर दो दस दस के। तो इससे क्या होगा कि हर एक ग्रुप पे आसानी से नज़र रखी जा सकेगी और जो भी एक ग्रुप में काम नहीं कर रहा होगा उस पर आसानी से नज़र रखी जा सकेगी, है ना। ये चीज़ें थी। तो आगे समझ में बच्चों, दास प्रजनन क्या है, रोमन साम्राज्य में श्रमिकों की स्थिति के बारे में दो पॉइंट, कोलुमेला द्वारा बताई गई श्रमिक नियंत्रण का तरीके का वर्णन। इंग्लिश में on the treatment of slaves, तो स्लेव्स के साथ में कैसा ट्रीटमेंट किया जाता था, वो ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट नहीं, वो हॉस्पिटल वाला, ये दूसरा है, ठीक है, व्यवहार वाला है बेसिकली। तो what do you understand by the slave breeding and write any two points about the condition of the labours in the Roman empire. तो क्या पॉइंट है यहाँ से पढ़ लीजिए। एंड देन थर्ड कि describe the method of labour control given by Columella. तो कोलुमेला ने क्या दिया इसके बारे में पढ़िए। चलिए स्रोत आधारित सबसे आखिरी क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। स्रोत आधारित आखिरी क्वेश्चन है बुखारा पर कब्जा। किस पर? बुखारा पर कब्जा। तो आइए ध्यान से पढ़ते हैं ये क्या था। देखो, परवर्ती तेरहवीं शताब्दी के ईरान के मंगोल शासकों के एक फारसी इतिवृत्तकार थे जुवैनी। इन्होंने बारह सौ बीस ईस्वी में बुखारा की विजय का यात्रा वृत्तांत दिया। जुवैनी के कथानुसार नगर की विजय के बाद चंगेज खान उस मैदान में गया।
वहाँ जाकर नगर के धनी व्यापारी एकत्र हुए थे, मतलब वहाँ गया उस उत्सव मैदान में जहाँ पे नगर के धनी व्यापारी एकत्र हुए थे। उन्होंने चंगेज़ खान ने उन्हें संबोधित करते हुए कहा, क्या कहा? अरे लोगों, तुम्हें ये ज्ञात होना चाहिए कि तुम लोगों ने अनेक पाप किए हैं और तुम से तुम में जो सबसे अधिक संपन्न लोग हैं उन्होंने और अधिक पाप किए हैं। अगर तुम मुझसे पूछो कि इसका मेरे पास क्या प्रमाण है तो इसके लिए मैं कहूँगा कि मैं ईश्वर का दंड हूँ। यदि तुमने पाप ना किए होते तो ईश्वर ने मुझे दंड हेतु तुम्हारे पास ना भेजा होता। अब कोई व्यक्ति बुखारा पर अधिकार होने के बाद खुरासन भाग गया था। उससे उससे नगर के भाग्य के बारे में पूछने पर उसने उत्तर दिया, वे नगर आए, दीवार को ध्वस्त कर दिया, जला दिया, लोगों का वध किया, लूटा और चले गए। तो बुखारा पर कब्जा का ये एक यात्रा वृत्तांत है, किसका? इतिहास का, इतिवृत्त का जुवैनी का। अब देखिए क्वेश्चन क्या है। फारसी इतिवृत्त का जुवैनी ने बुखारा की विजय का यह यात्रा वृत्तांत कब दिया? तो कब दिया था? 1220 ईस्वी में। ये रहा। दूसरा, उपरोक्त विवरण में जुवैनी के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। तो जुवैनी का दृष्टिकोण क्या था? जुवैनी का दृष्टिकोण कुछ इस प्रकार से है, यहाँ से इतना है, ठीक है, ये है कि जुवैनी के कथानुसार नगर विजय के बाद चंगेज़ खान उस मैदान में गया जहाँ पर नगर के धनी व्यापारी एकत्रित थे। चंगेज़ खान ने संबोधित करते हुए कहता कि अरे लोगों, तुम्हें यह ज्ञात होना चाहिए, तुमने जो पाप किए हैं उसके लिए मुझे ईश्वर ने भेजा है, मैं ही तुम्हारे लिए दंड हूँ, ऐसा कुछ, ठीक है। स्टेपी निवासियों के इतिहास के विषय में किन स्रोतों से जानकारी प्राप्त होती है? अर्थात हमने देखा कि चंगेज़ खान स्टेपी क्षेत्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति बन के उभरा था, जहाँ पे उसे समुद्री खान, सार्वभौमिक शासक, इसकी उपाधि मिली थी, है ना, वो जो जम्मू का नेमन लोगों को हराया था इसने। तो यहीं के स्टेपी निवासियों के इतिहास के विषय में किन स्रोतों से हमें जानकारी मिलती है? तो सबसे पहले जानकारी मिलती है इतिवृत्त से और यात्रा वृत्तांत से, जैसे आपने सुना होगा अकबरनामा, बादशाहनामा वगैरह, इनसे। नगरीय साहित्यकारों के दस्तावेजों से, कुछ निर्णायक स्रोत जैसे कि जो चीनी, मंगोली, फारसी और अरबी जो यात्री आते थे, ये अपने यात्रा वृत्तांत लिखते थे अपनी भाषा में या अन्य भाषाओं में, तो उन यात्रा वृत्तांतों से भी हमें जानकारी मिलती है, ठीक है। चलिए अब इसी का देखते हैं इंग्लिश में, द कैप्चर है बुखारा, ठीक है, बुखारा कैप्चर के बारे में बात हो रही है, द कैप्चर ऑफ बुखारा। तो यहाँ से पढ़ लीजिए क्वेश्चंस क्या क्या हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि when did the Persian chronicle chronicler Juwayni give the account of the victory of Bukhara? तो बारह सौ बीस AD. Explain Juwayni's point of view in the above description. तो क्या पॉइंट है, पहला ये और दूसरा ये। फिर यहाँ पे from what source do we get information about the history of the steppe dwellers, तो किस प्रकार से है ये यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे हमारे 46 मिनट्स हो चुके हैं, ज़्यादा नहीं 2 से 3 मिनट और। सबसे आखिरी section, section F, map based question का, ठीक है। देखो वैसे पेपर में आपका जो मैप है वो थोड़ा अलग आएगा। उसमें क्या होगा कि दो जो पॉइंट हैं, दो नहीं तीन पॉइंट, तीन पॉइंट चिन्हित किए रहेंगे, आपको इन तीनों पॉइंट को पहचानना होगा और उसके नाम लिखने होंगे, ठीक है। और दो आपको जो है ना, दो आपको नाम दिए जाएंगे, इन नामों को आपको मैप पे पहचान के कहाँ हैं ऐसे लिखना होगा, ठीक है। लेकिन देखो हम मैप को थोड़ा अलग तरीके से करेंगे। हम मैप को ऐसे करेंगे कि पूरी किताब में आपके जो 4 चैप्टर mid term में आ रहे हैं ना, ज़्यादा नहीं कुछ 5 से लेके 6 इंपॉर्टेंट मैप हैं, है ना, 5 से 6 इंपॉर्टेंट मैप हैं। तो हम क्या करेंगे, हर एक मैप को एक एक सैंपल question paper में पूरा पूरा समझेंगे। जैसे इस पेपर में हम समझेंगे पश्चिमी यूरोप के मैप के बारे में, अगले पेपर में हम मेसोपोटामिया मैप के समझ लेंगे दोनों मैप को। तो ऐसे क्या होगा, हर एक पेपर में हर एक चैप्टर का मैप आपका कंप्लीट हो जाएगा। जैसे आज हम छठे चैप्टर के मैप को देख लेंगे, अभी पश्चिमी यूरोप के 5 देशों को अंकित करना है हमें, तो ऐसे मैप आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे पश्चिमी यूरोप का ये मैप है, अब इस मैप में देखेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये जगह दी गई हैं। अब आपको पहचानना है कि ये जगह कौन कौन सी हैं। तो आओ पहले प्रैक्टिस करवाता हूँ, फिर आपको बताऊंगा। देखो सबसे पहले यहाँ पे सबसे पहली हमारी जगह कौन थी, ये रही, जो कि है पेरिस। दूसरी जगह यहाँ पे देखो ये है लंदन। तीसरी जगह यह है आपकी वियना, चौथी है रोम और पांचवी है यहाँ पे मैड्रिड, ठीक है। यही जगह दी गई है ना। चलो आप देखो सबसे पहली जगह कौन सी है भाई, यहाँ पे ये पहली है, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी। तो पहली जगह कौन सी है भाई, देखो पहली जगह है हमारी पेरिस। तो अब हम मैप भर रहे हैं, ठीक है ना। एक काम करता हूँ, आपको ना दोबारा से याद करवाता हूँ, फिर आप मुझे बताना या आप याद करना। देखो सबसे पहली जगह है हमारी पेरिस, ठीक है। दूसरी जगह है हमारी लंदन, तीसरी जगह है वियना, चौथी है रोम और पांचवी है मैड्रिड। याद कर लो, पहली है पेरिस, दूसरी लंदन, तीसरी वियना, चौथी रोम और पांचवी मैड्रिड। याद कर लो अच्छे से, अभी आपसे मैं पूछता चलूँगा, ठीक है। चलो अब आप सोचो अपने दिमाग में, मैं आपसे सबसे पहले पूछता हूँ रोम कहाँ पे है। तो ये 5 नंबर है ना, इसमें आप दिमाग लगाओ। अभी आपने जो मैप पढ़ा इसमें रोम मैंने कहाँ पे बताया था, रोम था बच्चों तीसरे नंबर पे, ठीक है, ये रोम हो गया। चलिए बताओ लंदन कहाँ है बच्चों, लंदन सर जी 2 नंबर पे, वेरी गुड।
तो ये हो गया यहाँ पे लंदन। चलो अब बताओ वियना कहाँ पे है? सर चौथे नंबर पे, वेरी गुड, ये हो गया आपका वियना। उसके बाद मैड्रिड कहाँ है? सर जी पाँचवें पे, वेरी गुड, ये हो गया मैड्रिड। और सबसे आखिरी क्या था बच्चों? पेरिस। तो पहली जगह हो गई हमारी पेरिस। तो ऐसे करके आप मैप अच्छे से समझ जाओगे, है ना। इसी प्रकार से आपके जो भी पाँच से छः इंपॉर्टेंट मैप हैं इनको हम हर एक एक सैंपल question paper में कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो कैसा लगा तरीका मैं आपको समझाने का बच्चों? आई होप अच्छा लगा होगा। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अब आप सभी बच्चों को वीडियो अच्छा लगा हो तो आपने पता है क्या करना है। सबसे पहले इस वीडियो को फटाफट से एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए बच्चों, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेशन देता है बच्चों ऐसी वीडियोस को बनाने के लिए। साथ ही इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो बच्चों, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। ठीक है, सारे बच्चे मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि पेपर समझ में आया या नहीं। और बाकी History के जो हम पांच sample paper आपको करवाएंगे ना, एक सेकेंड, हम आपको History के जो पांच सैंपल question paper करवाएंगे उसके लिंक आपको आई बटन में जो प्लेलिस्ट है उसमें दे देंगे, तो वहाँ से जाके जरूर से चेकआउट मार लेना। ठीक है, चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।